नमस्कार, आप देख रहे हैं KMASS NEWS। दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं ज्ञानेंद्र कुमार मौर्य। हमारे latest news को देखने के लिए डाउनलोड करें KMASS NEWS ऐप या सोशल मीडिया यूट्यूब पे देखने के लिए टाइप करें W W dot K mass news. आइए देखते हैं ये खबर।
आजमगढ़ जिले के गंभीरपुर थाना क्षेत्र के उबारपुर का मामला। सुनीता सरोज पत्नी सुरेंद्र सरोज। सुनीता का आरोप है कि उसका पति उसको रोज मारता पीटता है। पति और पत्नी दोनों की दूसरी शादी है, जिसमें सुनीता के पहले पति से एक लड़की हैशादी के उपरांत यह तय हुआ था कि यह जो लड़की है इसे मैं स्वीकार कर रहा हूं, लेकिन आए दिन सुनीता और उसकी बच्ची को उसका पति प्रताड़ित करता रहता है। पेश है हमारे संवाददाता देवेंद्र कुमार की एक रिपोर्ट।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं KMASS NEWS। हम इस समय पहुंच चुके हैं गंभीरपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत उबारपुर ग्राम सभा में। यहाँ पे एक महिला को उसके अ, जो सास है उसके द्वारा सताया जा रहा है। आइए सीधा हम अ, उस पीड़ित महिला से वार्ता करते हैं। हमें समस्या बताइए।
समस्या हमारा सास जो है आदमी जो है ना वो सब मारा है हमके मिल के।
काहे खातिर मरना है?
मार ले कि हक हिस्सा जो है ना कि नहीं एक के दिया जाएगा, इसको मार के भगा देना, इसको जान से मार देना।
हाँ।
हाँ, सास वहाँ पर से आके वो सब अपने दोनों माई पुता सब मिल के हमके मारा है।
कितने बच्चे हैं?
तीन बच्चे हैं।
तो बच्चों को मानते होते हैं कि नहीं?
दो बच्चे के मानते हैं, एक बच्चे लेके आए हैं दूसरी जगह से, उसके नहीं मानते हैं।
कि खा, खाना वाना खाई हो?
और नहीं, खाना दो तीन दिन से नहीं खाया। कालो भी मारा है, काली वहाँ घर से चढ़ा के लेके आए, घर में मारा है। छोटा बच्चा वो दिखाओ देखा है, वो बताए दूसरे घर का है।
आज भी मारे हैं?
आज भी मारे हैं, गोजी के हुरा हुरा से घिसरा के रोड पर माई पुता।
तो आपके बच्चे जो हो बच्चे बता सकते हैं? जो छोटे में बच्चे आपके ये भी बताएंगे?
छोटे बच्चे के तो ना बताना, हमारी जो बड़ी बच्ची है वो बता देगी, वो रह हाँ।
वो वो रहल हैं? तो बताएंगे कि नहीं हमारी माँ को मारे हैं?
हाँ, वो बता देगी।
ठीक है, आइए इसी संबंध में हम उस उनके बच्ची से मिलते हैं और बात करते हैं कि नहीं आपको माँ के मारे हैं कि नहीं। इसका
हाँ, हमारी बच्ची बता।
आपकी माता आपके पिता के ऊपर आरोप लगा ले, क्या सत्य है?
हाँ सर, सत्य है।
क्या सत्य है बताएंगे?
सर, हमारे चलते हमारे पापा हमें मारते, हमारी माँ दूसरी जगह से हमें लाई है तो ये सब बोले कि हाँ मुझे तुम्हारी बेटी मंजूर है, तुम शादी करो। शादी मेरी माँ कर ली तो मुझे भगा रहे हैं सब।
अच्छा, ये कि, कितनी बार आपको भगा चुके हैं और माँ को मार चुके हैं?
सर बहुत दाई चार पाँच दाई हो चुका है, मार चुके हैं सब और भगाते भी हैं।
पाँच चार पाँच
किस लिए भगाते हैं?
कि इस ये बेटी लाई उसे भेज दो और
अच्छा, ये इसको ये बेटी लाई हो साथ में, इसको भगा दो।
हाँ भगा दो।
हाँ, फिर दहेज के ऊपर।
क्या क्या?
दहेज के ऊपर हक हिस्सा के लिए कि हमके भगा रहे कि लेके भाग जाओगे तो हक हिस्सा देवे कि ना पड़ी, तो दो मेहरारू छोड़ दिए सब यही यही खातिर तो हम जो है ना कि मार लात सह के यहाँ आइला तभी भगाते हैं मिलते कि भग भगती ना कि जबरी भगावा मार के।
तो गंभीरपुर आपका ये थाना क्षेत्र गंभीरपुर है, चौकी गोसाई बाजार है, एप्लीकेशन वगैरह दी थी?
हाँ सुन।
सब सौ नंबर।
हम्म, क्या हुआ सौ नंबर?
सौ नंबर आई है तो वो सभी कहे कि अपन समझा उमझा गली के दो परानी जो है लोन ठीक से रहा तो कहला कि हम गोड़वारी सुती खटिया ना है तो उ सब यहाँ का पलंग जो है कि लोग दिया ना हुआ तो वहाँ से पलंग ठे टूटाई खटिया दू ठे बूढ़ा से अपने हाथे लोग वहाँ सौ नंबर लिया कि यहाँ धरौला है यहाँ फिर उसके जाते और सास आके वहाँ पर से यहाँ ले करके हमके घिसरा घिसरा तो वो सब मारा है।
हाँ। हम्म। अच्छा, जैसे पुलिस यहाँ से गई है वैसे फिर आपको गो गोजी से मारे हैं?
हाँ हाँ वैसे मारा है। हाँ गोजी के हुरे हुरे से सास ले आई है वहाँ से।